तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं टेंथ क्लास के उर्दू के रौशनी के किताब से चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है angrezia Babu. देखिए, ये एक अफसाना यानी कि कहानी है और मैथिली कहानी है, यानी कि मैथिली भाषा में लिखी हुई ये कहानी है। किसने लिखा था, इस चैप्टर के मुसन्निफ़ यानी कि राइटर कौन है, वो है Hari Mohan jha. Hari Mohan jha जो है ना, वो इस कहानी को मैथिली भाषा में लिखे थे और ये एक मैथिली कहानी है, लेकिन आप लोगों के बुक में इसको उर्दू में ट्रांसलेट करके दिया गया है। ठीक, तो चलिए हम लोग फटाफट समझ लेते हैं। लेखक वगैरह के बारे में तो पढ़ना है नहीं, डायरेक्ट कहानी पढ़ लेना है। और ऐसे आप लोग खुद से भी पढ़ सकते थे, बट कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप लोग को पूरा कहानी बता देती हूँ। देखिए, इस अफसाना यानी कि इस कहानी का जो मरकज़ी किरदार है यानी कि मेन कैरेक्टर जिस पर ये कहानी लिखी गई है, वो रहता है मधुकांत बाबू, जिसका पूरा नाम रहता है मधुकांत झा। ठीक, मधुकांत झा, ठीक, लेकिन मधुकांत बाबू सभी लोग इसको बुलाते हैं। ठीक, और मधुकांत बाबू जो है ना, वो हॉस्टल में रहता है, हॉस्टल में अपना पढ़ाई लिखाई करता है और इसकी शादी हो गई रहती है। ऐसे पहले के ज़माने में बाल विवाह होता था ना, उसी तरह मधुकांत झा की शादी हो गई रहती है। ये अपने ससुराल एक बार भी नहीं गया रहता है। ठीक है, तो इसके हॉस्टल में डाकिया वाला चिट्ठी लेकर आता है। तो जब चिट्ठी खोलकर मधुबा मधुकांत बाबू पढ़ते हैं तो देखते हैं क्या कि उसमें इनको मालूम पहले ही चल जाता है कि इनके ससुराल से ही चिट्ठी आई हुई है, ससुराल के लोग इस बार होली पर मुझे बुला रहे हैं लोग, इसको पहले ही समझ में आ जाता है। तो खोल कर देखता है मधुकांत बाबू, तो सही में वही बात लिखा रह गया रहता है कि मधुकांत बाबू के ससुराल वाले जो है ना, मधुकांत बाबू को बुला रहे हैं, अपने ससुराल घर पर बुला रहे हैं कि आप आइए, आपके बिना तो रंग भंग हो जाएगा, होली मतलब में मज़ा ही नहीं आएगा, इस बार आप पहली बार हमारे चौखट पर आएंगे तो आप हमारे चौखट पर पधारिए ताकि हमारी ये जो होली है वो यादगार बन सके। ठीक, इसके ससुराल वाले बुलाए थे मधुकांत बाबू, ये तो बहुत ज़्यादा खुश हो गया और ये जाना भी चाहता था अपना अपने ससुराल, मतलब ये चाहता था कि ये इसका जो ससुराल है ना वो देहाती एरिया में है, तो ये चाहता था कि ये अपने आप को दिखाए कि ये angrezia Babu है। It means ये बड़े बड़े जिस तरह लोग रहते हैं अंग्रेज़ लोग, उस तरह ये रहता है। ये चाहता था कि अपने ससुराल वाले को ये दिखाए, ठीक है, और ताकि सभी लोगों को मालूम चले कि फूल बाबू का जो दामाद है, किसका दामाद रहता है, फूल बाबू का दामाद, समझते हैं ना, वो क्या बोला जाता है, जिस लड़की से शादी लगा रहता है उसका जो पिता जो है वो उस लड़के के दामाद कहलाते हैं। ठीक, मतलब वो लड़का जो है ना उसके पिताजी का दामाद कहलाता है। ठीक, ससुर और दामाद होता है। ठीक, तो वही मधुकांत बाबू चाहता था कि वो उसके ससुराल जाए, फूल बाबू का दामाद को सभी लोग देखें कि angrezia Babu बनकर आया है, कितना हाई फाई इंसान है ये, ठीक, हाई लेवल का। ठीक, तो क्या किया, इस बार होली में ये जाने वाला था, बहुत ज़्यादा खुश था कि वाह अब मैं ससुराल जाऊंगा। ठीक है, और मतलब वहाँ पर ढेर सारी लड़कियाँ होंगी, ठीक, सभी मुझसे बात करेंगी, ये बहुत ज़्यादा खुश था। ठीक, आगे क्या हुआ, जब इसको अब ये पूरा तैयारी करने लगा अपने ससुराल जाने की, गया अपने हॉस्टल सुप्रिटेंडेंट के पास और जाकर बोला कि मेरी माँ का जो है ना तबीयत ख़राब है, ठीक है, मेरी माँ का तबीयत ख़राब है, मुझे सात दिन के लिए छुट्टी चाहिए, आप मुझे हमें सात दिन के लिए छुट्टी दे दीजिए। तो वो क्या है, हॉस्टल सुप्रिटेंडेंट का क्या नाम था, जीबछ लाल। तो जीबछ लाल सात दिन के लिए छुट्टी दे दिए मधुकांत बाबू को, छुट्टी ले लिया और उसके बाद से गया मधुकांत बाबू और अपने दोस्त से बीस रुपया लिया कर्ज और लेकर जाकर सामान खरीदने लगा। देखिए क्या क्या खरीदा, स्नो खरीदा, क्रीम, पाउडर, आबे गुलाब, कुमकुम, पिचकारी, ये सब खरीद लिया, ठीक। और फिर एक फैंसी स्टोर के पास गया जहाँ पर कपड़ा, जो कपड़ा का दुकान था वहाँ पर गया ना, तो साड़ी अपनी वाइफ के लिए देखा, बहुत ज़्यादा खूबसूरत था वो साड़ी, और एक बरेसरी भी देखा। तो वो जो साड़ी और बरेसरी था ना वो पैंतालीस रुपये का था, ठीक। अब इसके पास तो पैसे घट गए क्योंकि ये सारा सामान खरीद लिया था मधुकांत बाबू, सारा सामान खरीद लिए थे, अब इनके पास पैसे नहीं बचे थे। अब इनको साड़ी लेना था अपनी वाइफ के लिए, भाई ससुराल जा रहे हैं तो अपने वाइफ के लिए साड़ी तो पहली बार जा रहे हैं तो लेकर जाना ही पड़ेगा। और इनका शौक़ भी था, ये सारा चीज़ वो शौक़ से खरीदे थे कि हम ससुराल जाएंगे तो इतना सारा सामान लेकर जाएंगे ना तो सभी लोग बोलेंगे कि फूल फूल बाबू का दामाद कितना बड़ा है, कितना हाई फाई है, इस तरह ये सोच रहा था, ठीक। तो क्या किया, फिर से गया मधुकांत बाबू ऐसे मुरझाया सा चेहरा बनाकर एक्टिंग करते हुए हॉस्टल सुप्रिटेंडेंट जो थे जीबछ लाल, उनके पास गया और बोला कि मतलब उनसे मुँह ऐसे एक्टिंग कर कर नहीं पैसा मांग लिया जाता है, उसी तरह बोला कि आप मुझे ना पैंतालीस नहीं छियालीस रुपया पंद्रह आना मांगता है, हाँ छियालीस रुपया पंद्रह आना मांग लेता है जीबछ लाल से, ठीक। एक्टिंग करके ऐसे बोलता है कि मम्मी का तबीयत ख़राब हो गया है, मैं आपको कर्ज चुका दूंगा, आप मुझको दे दीजिए, ठीक। तो जीबछ लाल जो है ना छियालीस रुपया पंद्रह आना दे देते हैं मधुकांत बाबू को। अब वो जाता है मधुकांत बाबू और उसी फैंसी स्टोर में जाकर वो जो साड़ी सेलेक्ट किया रहता है और वो बरेसरी वो सारा चीज़ खरीद लेता है। उसके साथ साथ देखिए अब सोचता है कि सारा चीज़ मैं अब अपने घर में सारा सामान फैला लेता है कि ये ये मैं ख़रीद लिया हूँ और क्या क्या ले लूँ, मतलब बहुत ज़्यादा खुश रहता है, सोचता है कि और क्या क्या ले लूँ, ठीक है। जैसे कि हम लोग भी कहीं जाते हैं ना किसी दूसरे मतलब शादी में या फिर किसी भी फंक्शन में, तो सोचते हैं ना कि और क्या क्या कर लिया जाए, ठीक है। बहुत ज़्यादा खुश होते हैं हम लोग, जाते हैं कि ये ये रख लिया जाए, कुछ छूटा तो नहीं ना ये, उस तरह वो भी कर रहा था मधुकांत बाबू, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा खुश था। खुश होना ठीक, लेकिन ओवर ये हो रहा था। अब देखिए नर एक थे नर्मदेश्वर झा, ठीक है, इनके पास से जाकर वो क्या किया, सारा सामान अपने घर में फैलाया हुआ था। अब सोच रहा था कि इन सभी सामान को सूटकेस में बंद करके और हमको लेकर जाना है ना, तो सूटकेस में सारा सामान रख रहा था। तो फिर याद आया कि ये सूट को एक सूटकेस जो है ना वो इसके ससुराल से ही मिला है। सोच रहा था मधुकांत बाबू ये तो मेरे ससुराल से ही मिला है, अगर इसी सूटकेस को मैं ससुराल ले, लेकर जाऊंगा ना तो अच्छा नहीं रहेगा, मैं नया सूटकेस ले लेता हूँ। वो जाता है नर्मदेश्वरस के पास और उनसे लेदर वाला सूट ले लेता है, लेकिन उस लेदर वाले सूट पर एन झा लिखा रहता है, क्योंकि उनका नाम नर्मदेश्वरस झा रहता है ना, तो एन रहेगा ना, तो एन झा लिखा रहता है। तो सोचता है कि मेरा नाम तो मधुकांत झा है, एम झा लिखा ना रहना चाहिए, लेकिन इस सूटकेस पर तो एन झा लिखा हुआ है। फिर सोचता है अच्छा कोई दिक्कत नहीं, कोई पूछेगा ना इस पर एम झा रहना चाहिए, फिर एन झा क्यों है, तो मैं बोल दूंगा कि एम का जो एक वो डंडा है ना, आप बोल सकते हैं एम का आधा भाग वो कट गया है, ठीक, एन हो गया है, ऐसा मतलब मिट गया है आप बोल सकते हैं। तो सूटकेस ले लेता है और उसके बाद से देखता है, अपने हाथ में देखता है कि अरे मेरा घड़ी तो पुराना है, जाएंगे ससुराल में तो सब लोग बोलेंगे पुराना घड़ी, तो मैं क्या करता हूँ, मेरे दोस्त के पास, उसके दोस्त का नाम रहता है सुरेश, सुरेश के पास एक बेहतरीन डिज़ाइन की घड़ी रहती है। वो क्या करता है, सुरेश तो दे देगा, अदला बदली कर ले, लेगा, मैं क्या करता हूँ अपने घड़ी उसको दे देता हूँ और उसका जो नया डिज़ाइन का घड़ी है ना मैं ले लेता हूँ, ठीक। तो क्या किया, अपने दोस्त सुरेश से वो बेहतरीन डिज़ाइन की घड़ी ले लेता है। फिर अब सोचता है कि ग्रामोफोन के बिना तो काम ही नहीं चलेगा, ग्रामोफोन रहेगा, गाना वगैरह बचे बजेगा तो अच्छा रहेगा, तो ग्रामोफोन भी ले लेता है। वो वृंदावन बिहारी के पास जाता है और बोलता है कि मेरे भांजा नहीं भतीजा, बोलता है कि भतीजा का कुछ है, मतलब झूठ बोलकर ग्रामोफोन ले लेता है। और क्या करता है वो उस ग्रामोफोन का रिकॉर्डिस्ट छांट लेता है, कौन कौन से गाने बजाना है ये सारा रिकॉर्डिस्ट छांट लेता है। उसके बाद से साबुन, टूथब्रश वगैरह सब कुछ ले लेता है, टूथब्रश लेता है और सोचता है का कि वहाँ पर मैं ससुराल जाऊँगा तो आएगी दाई, ठीक है, हमको दातून देगी, दातून से मुंह धोने के लिए, तो मैं बोलूँ बोलूँगा you silly girl, तुमको दिखाई नहीं देता है, जाओ मेरे लिए ब्रश लेकर आओ। ऐसे होता है ना, इंग्लिश में बोलूँगा और उसके बाद से इंग्लिश में डांटूंगा उस दाई को, ठीक, नौकरानी को, ठीक, मैं बोलूँगा you silly girl, तुमको दिखाई नहीं देता है, मैं दातून से मुँह धोऊंगा, जाओ मेरे लिए ब्रश लेकर आओ, ठीक। इस तरह बहुत ज़्यादा खुश था भाई मधुकांत बाबू। अब देखिए आगे हुआ ये कि छुरी कांटा भी रख लिया, जाए जाऊंगा मैं अपने ससुराल तो छुरी कांटे से खाऊंगा तो सबको लगेगा कि वाह कितना हाई फाई इंसान है, छुरी कांटे से खा रहा है, ठीक। ये सारी बात थी। शीशी और डब्बों पैकेट से कमरा जो है ना जगमगा उठा, सारा सामान जो है ना इकट्ठा कर लिया मधुकांत बाबू और सारे सामान को उसको मतलब सूटकेस में ये बंद कर लिया। और उसके बाद से अब उस शाम रात हो गया था, सारा सामान इकट्ठा करके फैला फैला फैलाकर सारा सामान देख लिया। उसके बाद से सूटकेस में बंद करके रखना शुरू कर दिया। तभी और रख कर अब सोच रहा था कि अब हम जाएंगे ससुराल और वहाँ पर आराम से जाकर बैठेंगे, जितनी भी वहाँ कर वहाँ पर मेरी बड़ी साली है, छोटी साली है, जितनी भी लड़कियाँ हैं मेरी मेरे आ, आगे पीछे घूमेंगी। वहाँ मेरा जो ससुराल जो है ना वो एक बाग की तरह है, जहाँ पर जो मन चाहे वो फूल तोड़ लो, मतलब लड़कियाँ ही लड़कियाँ। बहुत ज़्यादा खुश था बेचारा मधुकांत बाबू। और बोला नहीं जाता है ज़्यादा खुश होना भी ठीक नहीं होता है सेहत के लिए, ठीक। तो वही बात हुआ। अब देखिए आगे क्या हुआ, ये सोच रहा था एकदम अपने देखिए यहाँ पर लिखा और भी चीज़, एक मिनट, हाँ, ससुराल के लिए वो तोहफ़ा भी लिया था मधुकांत बाबू। तोहफे में वो सोचा कि अरे मेरा साढ़ू भाई जो है ना, उसका साढ़ू भाई का क्या नाम रहता है मैं आप लोग को बता दे रही हूँ। मधुकांत बाबू के साढ़ू का नाम रहता है, एक मिनट, मधुकांत बाबू के साढ़ू भाई का नाम था नडोआर वाला, ठीक, ये साढ़ू भाई थे, ठीक है, जिसको मतलब जिसका हमेशा मजाक उड़ाते रहते थे मधुकांत बाबू। इनके जो साढ़ू भाई थे ना मधुकांत बाबू के, वो देहाती टाइप के थे। तो वही सोच रहा था मधुकांत बाबू कि मेरे जो साढ़ू भाई हैं वो लेकर जाएंगे दही चिवड़ा देहाती टाइप का तोहफ़ा अपने ससुराल में, लेकिन मैं देहाती टाइप का नहीं लेकर जाना जाने वाला हूँ, जो अंग्रेज़ लोग आते हैं ना वो सारा चीज़ मैं लेकर जाऊँगा। तो वो अपने ससुराल के लिए तोहफे में जाम जेली चॉकलेट वगैरह ले लिया, ठीक है, और सारा अपने कमरे में फैलाए हुआ था, सबको सूटकेस में बंद कर लिया और ससुराल के ख्वाब ख्याल में खो गया। सोच रहा था ससुराल में ये जाएंगे, सभी लोग मेरी खातिरदारी करेंगे, लड़कियां मेरे आगे पीछे घूमेंगी, उसके बाद से मेरी जो सास है वो बोलेंगी इन लड़कियों को डांटेंगे कि खाली उन मतलब मेरे दामाद जी के आगे पीछे घूमती ही रहोगी कि खिलाओगी पिलाओगी, खिलाओ पिलाओ फिर मुझे खिलाया जाएगा। ये सब कुछ ख्वाब ख्याल में सोया आ, मतलब खोया हुआ था मधुकांत बाबू, ठीक। उसके बाद से तभी अचानक जो है ना हॉस्टल सुप्रिटेंडेंट जीबछ लाल आकर कमरे का दरवाज़ा खटखटाए, ठीक। तो फटाफट क्या किया मधुकांत बाबू, सारा का जितना भी सामान रखा था सबको छुपा दिया और उठकर जाकर कमरा का दरवाज़ा खोला। जीबछ लाल आए और पूछे कि is your mother seriously ill, क्या तुम्हारी माँ सच में बहुत ज़्यादा बीमार है? What is she suffering from? पूछते हैं जीबछ लाल कि तुम्हारी माँ को कौन सी बीमारी हुई है? तो अब मधुकांत बाबू झूठ बोल देता है कि अपेंडिसाइटिस सर, यानी कि मेरी माँ को अपेंडिसाइटिस हो गया है। अपेंडिसाइटिस एक बीमारी है जो कि आंत में होता है, ठीक है। तो वही झूठ बोल देता है मधुकांत बाबू कि मेरी माँ को अपेंडिसाइटिस हो गया है। फिर जीबछ लाल बोलते हैं then you are going by the morning train, यानी कि अब तुम मतलब मॉर्निंग यानी कि सुबह की ट्रेन से जाओगे, इसका मतलब, ठीक है। तो जीवछ ये जो मधुकांत बाबू है वो बोलता है कि यस सर, मैं सुबह मॉर्निंग ट्रेन से जाऊंगा, ठीक। उसके बाद से जीबछ लाल तो चले जाते हैं दिलासा वगैरह देकर, और मधुकांत बाबू फिर से आराम से दरवाज़ा बंद कर देता है कमरा का। उसके बाद से फिर से सामान निकाल कर फिर से रखने लगता है और सारा सामान रख कर और फिर से ख्वाबों ख्याल, ससुराल की ख्वाबों ख्याल की दुनिया में खो जाता है कि ये करूँगा, ये करूँगा, वो करूँगा, ठीक। बहुत ज़्यादा मतलब एक्सेस ये खुश था, ठीक। उसके बाद से हुआ क्या, जब सुबह हुई तो एकदम नहा धोकर तैयार होकर बाल में बाल में हीट वगैरह मारकर बहुत ही अच्छे तरीके से angrezia Babu बनकर, अब बोलते हैं ना चैप्टर का क्या नाम है, angrezia Babu, ठीक है। तो एक अंग्रेज़ की तरह बनकर टोपी लगाकर उसके बाद से सब चीज़ पहनकर तैयार हो जाता है और उसके बाद से वो चलता है कहाँ, अपने ससुराल। और ग्यारह बजे वो घरघड़िया घर घर डीहा स्टेशन पर उतर उतर जाता है। ठीक, स्टेशन पर जाता है, वो जाता है रिक्शा से, रिक्शा से जाता है और स्टेशन पर ट्रेन पकड़कर और जाकर उतर जाता है कहाँ, ग्यारह बजे घरघड़िया स्टेशन पर। ठीक, जब वहाँ पर उतरता है तो वहाँ से कुछ ही दूरी पर, ज़्यादा दूरी पर इसका ससुराल नहीं रहता है, वहीं से कुछ ही दूरी पर ससुराल रहता है। तो जो यक्काबान है, यक्काबान यानी कि टमटम, और जो टमटम चलाने वाला था वो बोला कि मैं आपको आ, दो बजे तक आपके ससुराल पहुंचा दूंगा। ग्यारह बजे से लेकर ग्यारह बारह एक दो तीन घंटा में मैं आपको आपके ससुराल पहुंचा दूंगा। ठीक, तो सोचा मधुकांत बाबू कि दो बजे मैं पहुंचूंगा तो वहाँ पर माहौल कैसा होगा, नहीं दो बजे नहीं जाता हूँ मैं, शाम को जाऊंगा ना तो रात की तारीकी में मतलब माहौल बनता है और उस वक्त मैं बहुत ज़्यादा हाई फाई दिखूंगा। ठीक, तो एक काम करता हूँ, मैं थोड़ा लेट से जाता हूँ, शाम को जाऊँगा। ठीक, शाम से अगर निकलूँगा छः बजे से या फिर पाँच बजे से, नहीं तो पाँच बजे से निकलूँगा तो आराम से पहुँच जाऊँगा। ठीक है, शाम रात हो गई रहती है, रात की तारीकी में खातिरदारी भी ज़्यादा होती है और हर एक चीज़ मतलब अच्छा दिखाई देता है, माहौल बनता है। ठीक, ये सोचकर मधुकांत बाबू क्या किया, वो जो यक्काबान जो टमटम था, टमटम चलाने वाला, उसको खातिरदारी किया रोकने के लिए कि रुको भाई। ठीक है, और उसके बाद से हुआ ये कि जब शाम हुआ छः घंटे के बाद, यानी कि पाँच बजे, ग्यारह बजे से लेकर छः घंटा बाद कितना बजेगा, पाँच बजेगा। ठीक है, तो मधुकांत बाबू पाँच बजे बोले, यक्काबान जो टमटम चलाने वाला है, यक्का चलाने वाला, उससे बोले कि अब चलो, तुम्हारी खातिरदारी हुई, खूब खिलाए पिलाए थे रोकने के लिए। मधुकांत बाबू छः घंटा तक रोके थे उस टमटम चलाने वाले को। ठीक है, और उसके बाद से पाँच बजे लेकर गए मधुकांत बाबू कि अब चलो। तो वो जो टम यक्का चलाने वाला है वो अपने यक्काबान पर सारा सामान लाद दिया। ठीक है, वो ग्रामोफोन सबसे पहले रख दिया, जो भी ग्रामोफोन खरीदे थे, खरीदा नहीं था, लिया था वो किससे, वृंदावन बिहारी से जाकर मधुकांत बाबू लिया था ना, तो ग्रामोफोन वो रख दिया यक्काबान पर, सारा सामान रख दिया। और उसके बाद से सामान भी नहीं हट रहा था। मधुकांत बाबू अगर उस यक्काबान पर बैठते तो उनका सूटकेस रखने का जगह नहीं मिलता, और जब सूटकेस रखा जाता तो मधुकांत बाबू के बैठने का जगह नहीं मिलता। तो किसी भी तरह वो जो यक्का वाला है सामान को एडजस्ट किया और मधुकांत को बाबू को भी बैठा दिया। उसके बाद से वो बोला, वो जो अपना यक्काबान है, यक्का वाला, यक्काबान में जो घोड़ा था, अब घो पहले के ज़माने में घोड़ा ही ना लेकर जाता था, ठीक, तो घोड़ा को बोला हुल हुल, ऐसे होता है ना, पहले के लोग घोड़ा चल घोड़ा से ही कहीं लेकर जाते थे, तो घोड़ा को मतलब बोला चलने के लिए, ठीक है, तो घोड़ा जो है ना तीन बार बोलने पर, वो जो यक्का चलाने वाला है उसको तीन बार बोलने पर एक कदम आगे बढ़ा।
और फिर जब चिल्लाया यक्का चलाने वाला कि चल आगे, तो चार कदम पीछे चला गया घोड़ा। अब बताइए, घोड़ा को जब आप छः घंटा उतने कड़ी कड़ी धूप में रखेंगे तो घोड़ा का तो हालत ख़राब होगा। मधुकांत बाबू छः घंटा तक रोक कर रखा था और घोड़ा को कड़ी धूप में खड़ा किया था। अब छः घंटा तक घोड़ा कड़ी धूप में खड़ा होते होते उसका हालत ख़राब हो गया था, ताकत ख़त्म हो जाएगा। तो इसीलिए वो जो यक्का चलाने वाला है तीन बार चिल्लाता घोड़ा को आगे चलने के लिए, तो एक कदम आगे बढ़ाता घोड़ा और उसके बाद से फिर चिल्लाता वो यक्का चलाने वाला, तो चार कदम पीछे चला आता। ठीक, अब सोचिए इस तरह एक कोस चलने में, एक कोस जाने में जो है ना पूरी आधी रात बीत गई। ठीक है, अब जो है ना मधुकांत बाबू का सब्र का पहाड़ टूट रहा था। अब क्या करे, मधुकांत बाबू बोले कि मारो घोड़ा को चाबुक से चार चाबुक। ठीक है, तो वो जो यक्काबान है वो नहीं मार, यक्का चलाने वाला वो नहीं मारा था, ऐसे मतलब एक चाबुक मारा तो थोड़ा स्पीड चला घोड़ा। ठीक है, फिर दो चाबुक मारा तो गड्ढे के तरफ लेकर जाने लगा घोड़ा। अभी यहाँ से जो है ना मधुकांत बाबू का बुरा समय स्टार्ट हो रहा है, आप बोल सकते हैं। ठीक है, बुरा समय स्टार्ट। ठीक है, मधुकांत बाबू क्या करते हैं, बोलते हैं कि मारो ना चार चाबुक जोर से इस घोड़े को कि लेकर पहुँचे एक ही बार में। ठीक है, तो अब मधुकांत बाबू के कहने पर वो जो यक्का चलाने वाला है चार चाबुक जोर से घोड़े के शरीर पर मारता है और घोड़ा इतना तेज़ी से लेकर दौड़ता है ना कि ले जाकर गड्ढा में गिरा देता है। सबसे पहले मधुकांत बाबू जो कि साहब के तौर पर पूरा angrezia Babu बनकर गए थे, साहब बनकर गए थे, गड्ढा में गिरते हैं जिसमें पानी वगैरह रहता है। उसके बाद से उस गड्ढा के ऊपर वो जो सूटकेस रहता है, गड्ढा में गिर जाते हैं मधुकांत बाबू, फिर मधुकांत बाबू के ऊपर उनका सूटकेस, फिर उसके बाद से वो जो यक्का चलाना चलाने वाला है उसके ऊपर, फिर उनका रिक्शा उसके ऊपर, और घोड़ा घोड़ा जो है ना वो टूट कर और दौड़ कर भाग जाता है। ठीक, अब देखिए क्या हुआ, दो तीन मिनट तक इसी तरह सिचुएशन रहता है। मतलब मधुकांत बाबू पहले गड्ढे में, उसके ऊपर से सूटकेस, उस, उसके ऊपर से यक्का चलाने वाला, और फिर उसके पर उस उसके ऊपर से ग्रामोफोन और रिक्शा। ये दो तीन मिनट तक सिचुएशन दिखाई देता है। उसके बाद से यक्का चलाने वाला उठता है और फिर खींच खींच कर सबको निकालता है, ग्रामोफोन को निकालता है, सूटकेस को निकालता है और लास्ट में मधुकांत बाबू को निकालता है। ठीक, अब देखिए होता ये है, मधुकांत बाबू का जितना भी सारा सामान था, ग्रामोफोन सारा उस गड्ढे में गिर जाता है और सारा का सारा सत्यानाश आप बोल सकते हैं। वो जो मधुकांत बाबू का सारा ड्रेस खराब, उसके बाद से वो जो सूटकेस को खोल कर देखते हैं ना तो उसमें का जितना भी शीशी डिब्बा रखा था सारा टूट फूट कर एक अजीब सी खुशबू उसमें से आती है <laughs> उस में वो सूटकेस में से। ठीक है, उनका जो आप बोल सकते हैं शैम्पू था वो उनके सुहाग के साथ मिलकर, सिंदूर के साथ मिलकर अजीब सा रंग बना दिया था। मतलब सब बर्बाद, सारा कपड़ा उपड़ा सब कुछ बर्बाद, इत्र वगैरह सब उसमें महक उठता था खुशबू की तरह। मतलब उनका सारा जो भी ये सामान खरीदे थे सब बेकार।
ठीक, सारा टूट फूट गया था। अब क्या किया जाए, मधुकांत बाबू ये देखकर उनका अब उनको डायरेक्ट सदमा ही लग गया कि इतना सारा सामान मैं कितने शौक से लेकर जा रहा था, सारा इस गड्ढे में गिर गया। फिर वो सूटकेस को बंद कर देता है मधुकांत बाबू। और इधर जो यक्का चलाने वाला था वो अपने यक्काबान को देख रहा था और घोड़े को देख रहा था कि घोड़ा दौड़ गया। वो सोचा कि घोड़ा को जाकर पकड़े, ढूंढे कहाँ गया घोड़ा। दौड़ रहा था यक्का चलाने वाला घोड़ा के पीछे, तो बोला मधुकांत बाबू, हे you idiot, idiot, इधर आओ, इधर आओ, तुम मेरा पाँच सौ रुपये का सारा सामान बर्बाद कर दिए, मैं तुम पर जुर्माना केस ठोकूंगा, मैं तुमको जेल भेज दूंगा, इडियट कहीं के। उसके बाद से आपको मैं क्या बताऊं, मधुकांत बाबू बहुत ज़्यादा डांटता है और कहता है कि मैं तुमको जुर्माना केस में अंदर करवा दूंगा, तुम मेरा पाँच सौ रुपया बर्बाद कर दिया, उसके बाद से भाग रहे हो, रुको यहीं पर, you idiot कहीं के। उसके बाद से वो जो यक्का चलाने वाला है वो बोलता है, अच्छा बहुत ज़्यादा आप इंग्लिश बोल रहे हैं, आप ही के कहने पर तो मैं क्या किया था, उस घोड़े को चाबुक मारा था, आप ही बोले थे चार चाबुक जोर से मारने के लिए, तो मैं मार दिया और घोड़ा ले जाकर गड्ढे में गिरा दिया, अब मेरी गलती हो गई। तो वो बोलता है मधुकांत बाबू, अच्छा ठीक है चलो मेरा सारा ग्रामोफोन और सूटकेस उठाकर लेकर चलो, ठीक, ढो लेकर, ठीक। तो वो बोलता है यक्का चलाने वाला है, मैं ढोऊंगा, मैं कोई नौकर नहीं हूँ, कूली नहीं हूँ कि आपका सामान ढोऊँ, लेकर चलिए आप खुद, ठीक है। उसके बाद से यक्का जो चलाने वाला था ना, वो ताड़ी पिया था, शराब पिया था, तो धीरे धीरे शराब का नशा उसके ऊपर चढ़ने लगा, ठीक है। और ज़्यादा मधुकांत बाबू उसको डांट दिए ना यक्का चलाने वाले को डायरेक्ट, अब आप जानते हैं जो शराब पीता है शराबी, वो डायरेक्ट कुछ भी नहीं देखता है, गला ही पकड़ता है। लेकिन मधुकांत बाबू को गला मतलब टाई के साथ गला पकड़ लिया और बोला कि ज़्यादा बोलेगा तुम ऐसे, तो मधुकांत बाबू जो है ना, मधुकांत बाबू को समझ में आ गया कि यक्का चलाने वाला शराब पिया है, इसका कोई ठिकाना नहीं है, कुछ भी कर देगा, पीट उठ देगा, तो उससे अच्छा है इससे इसको बोलो ही मत, चुपचाप रहो। उसके बाद से वो जो यक्का चलाने वाला है वो शराब के धुत में, मतलब ताड़ी का नशा चढ़ा रहता है, तो वो अपने मतलब घोड़े को ढूंढने के लिए निकल जाता है। अब बेचारे मधुकांत बाबू वहाँ पर अकेले बच जाते हैं, ठीक है। अब सोचते हैं कि अच्छा हुआ ये हादसा, ये सारी चीज़ हमारे ससुराल वाले के किसी सदस्य को नहीं मालूम चली है, ये सब कुछ रास्ते में हो गया और कि, किसी को दिखाई नहीं दिया, ये मतलब इनके लिए खुशी की बात थी, मधुकांत बाबू के लिए कोई देखा नहीं था। ठीक, तभी जो है ना अचानक मधुकांत बाबू के साड़ू भाई सड़क के पीछे से आ ही रहे थे। जैसे ही देखे मधुकांत बाबू अपने साड़ू भाई को देखकर दंग रह गए। अब वो सोच रहे थे कि अब तो साड़ू भाई मुझको देख ही लेंगे, लेकिन मधुकांत बाबू क्या किया, वो चला गया पास ही में रहर का खेत का, रहर का खेत था, तो रहर के खेत में जाकर छुप गया। मधुकांत बाबू ज़्यादा अपना टोपी उठाया और टोपी <laughs> लगाकर और जाकर रहर के खेत में छुप गया। ठीक, उसके बाद से मधुकांत बाबू के साड़ू भाई आए, देखे कि सूटकेस रखा हुआ है, सूटकेस, उसके बाद से ग्रामोफोन और सारा सामान जो है यहाँ पर पड़ा हुआ है। भाई किसका है, सड़क पर अपना सम, अपना सारा सामान छोड़कर कौन चला गया? सोचने लगे, चिल्लाए कि ये किसका सामान है। उनको लगा, उनके साथ एक चेला भी था, मधुकांत बाबू के साढ़ू के साथ एक चेला भी था जो साथ में था। वो बोले कि चिल्लाओ तो ज़रा उधर देखो तो कोई यहाँ पर अपना सामान भूल कर शायद चला गया है। तो चिल्लाया, कोई नहीं आया। वो उनका जो चेला है वो बोला कि शायद ये किसी का सामान होगा, वो रख कर उधर कहीं गया होगा बाहर मंदिर वगैरह या फिर आसपास गया होगा, तो थोड़ा देर इंतज़ार कर लेते हैं। थोड़ा देर इंतज़ार किए लोग, कोई नहीं आया। तब मधुकांत बाबू के साढ़ू को समझ में आ गया ये किसी का नहीं है, लगता है कि आ, उनका जो चेला है वो बोला कि लगता है किसी चोर का है, चोर चोरी करके आया है सामान और फिर यहाँ पर छोड़ दिया है। तो मधुकांत बाबू के साढ़ू भाई बोले कि ना चोर का रहता तो वो छोड़ कर चला जाता कि लेकर जाता, ठीक है। उसके बाद से वो बोले कि मुझे लगता है ना ये किसी इंसान ही का है ये सारा सामान, कोई आदमी यहाँ से गुजर रहा था, देखो यक्का का वो टमटम का ये सड़क पर निशान भी है, यक्का से कोई गिर गया है, ठीक है, और गिर जाने की वजह से ये सामान यहाँ पर रख दिया है और शायद इसी आसपास के खेत में होगा, ठीक है। तो वो क्या किए मधुकांत बाबू के साढ़ू भाई उस सूटकेस के पास गए, सामान को जाकर देखने लगे। तब तक तो मधुकांत बाबू का <laughs> दिल धक धक कर रहा था कि शायद इनके साढ़ू भाई को पता ना चल जाए कि मैं ही आया था, ठीक है। वो जाकर देखे सूटकेस को ध्यान से, तो सूटकेस पर एन झा लिखा हुआ था, ठीक है। तो मधुकांत बाबू के साढ़ू भाई बोले कि ना मेरे भी रिश्तेदार आने वाले थे, लेकिन इस सूटकेस पर एन झा लिखा हुआ है, मेरे रिश्तेदार का नाम तो मधुकांत झा है, एम झा लिखा जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर एन झा लिखा हुआ है, नहीं मधुकांत का तो नहीं है ये सूटकेस, ठीक। उसके बाद से बोलते हैं कि देखते हैं यहाँ पर आसपास जो जिस इंसान का सामान होगा ये आसपास ज़रूर होगा। रहर के खेत में जाने लगे मधुकांत बाबू के साढ़ू भाई, ठीक है। अब मधुकांत बाबू का दिल धक धक करने लगा, वो बोले कि ये इधर ही आ रहा है। अब और भी ज़्यादा झाड़ी में जाकर छिप गए मधुकांत बाबू, ठीक है। उसके बाद से रहर के खेत में आकर देख लिए मधुकांत बाबू के साढ़ू भाई, कोई कहीं पर भी कुछ कोई नहीं दिखाई दिया। तो लास्ट में क्या किए इनके साढ़ू भाई, सारा जितना भी ग्रामोफोन था, ठीक है, उसके बाद से सूटकेस वगैरह सारा का सारा सामान अपने ही अपने ही गाड़ी पर रख लिए और अपने चेले को बोले कि सारा सामान ला दो, अब फ्री में यहाँ पर रखा हुआ है तो यहाँ पर छोड़े हम लोग क्यों, हम लोग अपने घर लेकर चल चलते हैं सारा सामान। तो सारा सामान रख लिए और मधुकांत बाबू के साड़ू भाई सारा सामान लेकर चले गए, ठीक। इस तरह मधुकांत बाबू जो है ना, जो angrezia Babu बनकर निकले थे, अब वो फटीचर बाबू हो गए <laughs> आप बोल सकते हैं। सारा का सारा सामान जो खरीदे थे इतने शौक से, वो कोई दूसरा इंसान लेकर चला गया और इनका शौक सारा का सारा धरा का धरा रह गया, पानी पड़ गया, पानी फिर गया इनके सारे ख्वाबों ख्याल पर, ठीक। और यहीं पर आप लोग का ये जो चैप्टर है, ये जो कहानी है, वो कंप्लीट होता है। और इससे आप लोग को सीख क्या मिलती है कि एक्स्ट्रा खुश नहीं होना चाहिए ज़्यादा। जिस तरह मधुकांत बाबू के साथ हुआ था वही आप लोग के साथ होगा अगर आप लोग ऐसा ही करेंगे तो। ये मतलब बहुत ज़्यादा खुश था, ख्वाबों ख्याल की दुनिया में एक्स्ट्रा ओवर ओवर हो रहा था, जिसकी वजह से लास्ट में मधुकांत बाबू को पछतावा करना पड़ा, बहुत ज़्यादा पछतावा हुआ। और यहाँ पर आप लोग का कहानी का दी एंड हो जाता है। I think आप लोग को पूरा कहानी समझ में आया होगा, हर एक हर एक चीज़ समझ में आया होगा। और आप लोग को पूरा कहानी कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दे अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और उसके बाद से चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।